भारतीय फोटो जर्नलिस्ट Danish Siddiqui की Afghanistan में Taliban की गोलियों से हत्या हो गई है। वाकई ही इस वक्त पूरे भारत के लिए एक दुखद समाचार है। पूरे परिवार के लिए भी इस वक्त काफी मुश्किल वक्त है। परिवार इस वक्त बात करने की स्थिति में नहीं है, लेकिन Danish Siddiqui से जुड़े कुछ करीबी लोग इस वक्त हमारे साथ हैं। मेरे साथ इस वक्त जो शख्स मौजूद हैं वो Danish Siddiqui के कह सकते हैं टीचर, मेंटर, गुरु सभी कुछ है, क्योंकि उन्होंने ही Danish Siddiqui को फोटो जर्नलिस्ट बनने के लिए प्रेरित किया और साथ-साथ अगर कहें तो एक बड़ा सपोर्ट फरहत बसीर खान का रहा, जो कि प्रोफेसर हैं जामिया मिलिया इस्लामिया में फोटोग्राफी के। सर, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी, जब ये खबर मिली तो सबसे पहला रिएक्शन क्या था आपका?
एक, एक नमनेस थी पहले तो, आपको यकीन नहीं आता इन चीज़ों पे, और जबकि कुछ खबर आ, को कंफर्म करने का ज़रिया नहीं था, कुछ था कि कैसे इन तक मरे या क्या हुआ, तो वो डिनाइल में रहे बहुत देर, और तकरीबन सुबह में भी डिनाइल में ही रहे। जब साढ़े बारह एक बजे बहुत रॉयटर ने भी और बहुत न्यूज़ ने जब दे दी और उसकी फ़ोटो भी उसके डेड बॉडी की दिखाई दे गई, तो फिर यकीन करना पड़ा। और बहुत सदमा, बहुत अफसोस था कि एक इतना होनहार और एक इतना अच्छा फ़ोटो जर्नलिस्ट जिसने इंडिया के लिए काम किया, जिसने इंडिया का नाम रोशन किया, और हिंदुस्तान में जो अवार्ड 100 साल में नहीं आया वो Pulitzer प्राइज़ पहली मर्तबा हिंदुस्तान में लेके आया, तो हिंदुस्तान को भी एक बहुत गर्व की बात थी कि एक उनका जर्नलिस्ट और इंटरनेशनल इवेंट कर रहा है। तो
बहुत बहुत बड़ी बात सर आपने कही कि 100 साल में जो अवार्ड कोई भारतीय नहीं लेके आ पाया वो Danish Siddiqui अपने देश के नाम लेके आए हैं, और उनके जो तस्वीरें थी वो वाकई ही सालों साल याद रखी जाएंगी, जो उनकी खींची तस्वीरें थी। सर, आपके स्टूडेंट रहे थे, आप उनके फोटोग्राफी के प्रोफेसर रहे हैं, तो क्या स्टार्टिंग से आपने उनके अंदर देखा कि आपको लगा कि वाकई ही एक आगे चल के शायद कुछ इस तरह का काम करेंगे, या आपकी जो बातचीत उनसे होती थी तो क्या कुछ डिस्कस होता था कि फोटो जर्नलिस्ट बनना है, कैसे बनना है, क्या करना है उस पर?
दानिश जो हैं वो बहाव से अलग बहने वाले आदमी थे। उनको जिस कोर्स में उन्होंने दाखिला लिया था वो एम ए मास कम्युनिकेशन का कोर्स था, जिसमें हम लोग प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करते हैं, जो लोग बाद में आ, फिल्म बनाते हैं, टेलीविज़न में करते हैं। तो 99% सारे लोग टेलीविज़न या डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग में जाते हैं।
दानिश जो है वो ये इस कोर्स को करने के दौरान उन्होंने ये अपने ठाना कि मैं एक सब काम अपने विजुअल्स के थ्रू करूँगा और एक विजुअल फ़ोटो के ज़रिए करूँगा। और जान के आ, मुझे भी तअज्जुब हुआ कि जब कोर्स में आए थे तो आ, शायद इतना फोटोग्राफी की तरफ ध्यान नहीं था, उनके पास अपना पर्सनल कैमरा भी उस वक्त नहीं था, मगर आ, मेरे टच में आने के बाद और जब उन्होंने सीखा कि कैमरे से कैसे स्टोरीज़ करी जा सकती हैं और कैसे हम आ, लोगों को अपनी बात पहुंचा सकते हैं जो कुछ आ, आ, कहा जाता है कि यूनिवर्सल होती है, तो ये उनको बहुत भाया ये ये बात उसकी यूनिवर्सैलिटी की। Of course with a context the universality नहीं कॉन्टेक्स्ट की ज़रूरत होती है, मगर तो उस फिर जामिया में एक अच्छी बात है कि हम लोग सारा इक्विपमेंट स्टूडेंट को खुद देते हैं और स्टूडेंट को ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होती। तो हमने कैमरे, लेंसेज और आ, सारा इक्विपमेंट इन्होंने हम इस इस्तेमाल करना शुरू किया और आके फ़ोटोज़ दिखाते थे। और फ़ोटोज़ में एक अलग बात होती थी, उनका सुपर सेंसिटिविटी होती थी, कुछ चीज़ें जो हम लोग देखते नहीं हैं वो उस उन चीज़ों को देख पाते थे और उनका रिएक्शन टाइम बहुत फास्ट था। वो उस चीज़ों को एब्जॉर्ब करके कुछ हो रहा है और उसको फ़ोटो में उतार पाते थे। और कई लगातार मुझसे बात होती रहती थी कि इन इन सब आप अपने दिमाग में कैसे स्टोरीज़ बनाएंगे और हाथ से उसको कैसे एग्जीक्यूट करेंगे बगैर टाइम का लैग हुए हुए। और तो जाहिर है कि मेरा और उनका एक सिलसिला बातचीत का बहुत रहा। तो मुझे लग रहा है कि मुझे उनके फैमिली मेम्बर को तो जाहिर है बहुत तकलीफ़ होगी, मेरी तकलीफ़ भी बहुत ज़्यादा रही। उनके बारे में एक ट्वीट भी करने में मुझे बहुत टाइम लगा, एक घंटे बाद करने पाया कि आ, कुछ भी करने का। अब वो तुम अब आ, ये इंटरव्यू भी इसीलिए दे रहा हूँ कि उसी डिपार्टमेंट के हमारे पास आउट स्टूडेंट हैं, तो तो प्रोबेबली ये बाकी इंटरव्यूज़ भी मुझसे नहीं दिए जा रहे हैं इस वक्त किसी से।
नहीं, बिल्कुल आपका जो दुख है वो हम समझ सकते हैं, क्योंकि Danish Siddiqui को लेकर जो लोगों के मन में उनकी तस्वीरों से उनके साथ अटैचमेंट बन गई थी, वो लोग इस वक्त काफ़ी दुखी हैं। सर, मैं ये जानना चाहूँगी, उन्होंने हाल फिलहाल में कोविड सिचुएशन को बखूबी तस्वीरों के ज़रिए सामने लेके आए कि क्या इंडिया में कोविड सिचुएशन है। अगर बात करें तो दिल्ली राइट्स को उन्होंने बखूबी अपनी तस्वीरों के ज़रिए सामने लेके आए उसकी तस्वीरें।
क्या कहेंगे, उनके काम को किस तरह से देखते हैं, किस नज़रिए से देखते हैं, और क्या कभी ऐसा मोमेंट आया सर लाइफ में कि कभी उनकी कोई तस्वीर बड़ी अच्छी लगी थी तो आपने उन्हें कॉल किया या मैसेज किया और बात करी कि ये तस्वीर कैसे, कब, और इस तरह से कुछ मोमेंट हो तो प्लीज़ शेयर करिए।
बहुत बातें होती थी और मुझे बहुत डर लगता था उनके काम से। उन्हें वॉर जर्नलिस्ट बनने का शौक़ हुआ लेटली, तो एक, एक आम जर्नलिस्ट जो होता है वो तो ठीक है, उसकी जान को इतना ख़तरा नहीं होता, मगर अब वॉर का जर्नलिस्ट जो होता है वो हमेशा ख़तरे में रहता है। तो जब इराक़ की वॉर उन्होंने कवर करी, उसके फ़ोटोज़ दिखाए मुझे, तो पहला सवाल मैंने यही करा कि भाई ये तो, और वो कुछ, कुछ फ़ोटोज़ ऐसी थी वो जिसमें वो खिड़कियों से शूट कर रहे थे और बस पतली दीवार थी बीच में, तो और, और उन, उन दीवारों के अंदर भी लोग घुस के आ रहे थे। और तो, तो मैं जब बहुत घबराया और उन्हें, वो मुझे मानते बहुत थे, तो मैं, मैंने कहा भाई ये काम तो इतना बहुत ख़तरे का है, नहीं करना चाहिए। तो मैं थोड़ा उसको इतना अपने को इतना एक्सपोज मत करो जो बिल्कुल तुम बिल्कुल आगे रहते हो। तो उन्होंने मुझे तसल्ली देने के लिए, दिलासा देने के लिए मुझे एक बड़ी कहानी सुनाई और कहा कि जब रॉयटर वाले जो हैं वो पहले हमें ट्रेन करते हैं कि आपको, आप अपने को सेफ़ कैसे रखें। तो अब पूरी वो सेफ्टी प्रिकॉशन हम लोगों को मालूम है, सब मालूम है कि ग्रेनेड आएगा तो क्या करना है, और इस तरह की बात दिलासा एक तरह का दिया उन्होंने। और उस वक्त मुझे यकीन भी आ गया कि भाई इन्हें कुछ नहीं होगा, इस उन्हें कन्विंसिंग भी उनकी पावर इतनी थी। तो इराक़ की वॉर का की फ़ोटोज़ अच्छी थी और उन फिर आगे फिर बात शुरू हुई और काफ़ी बातें हुई। जो कैंपस के करीब में रहते थे तो जब भी दिल्ली आना जाना रहा तो एक कुछ ना कुछ फ़ोन पे या मुलाकात जो है होती थी। उनके काम के ऊपर मैं बराबर उनसे बातचीत करता रहता था कि इसको किस तरह और अच्छा करा जा सकता है, इसमें कैसे क्या वो है। और आ, तो काफ़ी
सर, Afghanistan में Taliban की गोलियों का शिकार होके हत्या हुई उनकी, इस पर क्या कहेंगे, कितना दुखद है ये?
किसकी गोलियों से हुई वो बहुत इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट ये है कि वायलेंस दुनिया से ख़त्म होना चाहिए। ये जो हमने एक तरीका बना रखा है कि गोली के ज़रिए चीज़ें हल होंगी, तो जंग या लड़ाई या टेररिज्म जो है वो किसी चीज़ का हल नहीं होता, ये खुद ही एक हल होता है अपने अपना, ये खुद ही एक मसला है ये। और इस ये मैं ये चाहता हूँ कि आज Danish Siddiqui नहीं रहे तो इसके इन, इस बड़े सदमे को, इस बड़े गुस्से को, इस बड़े गम को हम एक मिशन बनाएं और हम कहें कि इस तरह का जो टेररिज्म और इस तरह के जो वॉर जोन हैं दुनिया में, वो उनके ख़िलाफ़ लोग खड़े हों, उनके वहाँ के ही लोग खड़े हों, कोई बाहर से उन चीज़ों को हल नहीं करेगा। अब Danish Siddiqui कर क्या रहे थे? Danish Siddiqui कर, करते ये थे कि डेमोक्रेसी को इंसानियत को और को अब आपके खुद आप कंफर्ट में रहें, इन, इन चीज़ों को आ, आ, को लेने के लिए आपको चाहिए था, होता है कि दिखाया जाए कि क्या हो रहा है डेमोक्रेसी में। ये कोई किसी अगेंस्ट में कुछ बात नहीं होती। बड़े थिंकर्स कहते हैं कि, कि कहत नहीं पड़ेगा अगर आपको, अगर डेमोक्रेसी सही हो, अगर जर्नलिस्ट अपना काम अच्छे करें। बहुत लोगों ने ये कहा है कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा होगा अगर जर्नलिस्ट अपना अच्छा काम करेंगे, क्योंकि छोटी मोटा जो खराबी कहीं डेमोक्रेसी में हो रही है वो लोगों के सामने आएगी और लोग उसका समाधान कर पाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा काम है, इसको हमेशा पॉजिटिव तरह देखना चाहिए। उनका काम जो है वो डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने का काम था। वो जो अंडर वैल्यू ऑफ डेमोक्रेसी है उसको दिखा के, वहाँ जो वॉर हो रही है उसको दिखा के, जो काम वो करना चाहते हैं उसकी बागडोर अब हमारे हाथ में है। हमें वो सारे काम अपने हाथ में लेना चाहिए। और जो वो मकसद था उनका कि दुनिया से वायलेंस और दुनिया से ये जो टेररिज्म है और जे तो उन वो ख़त्म हो। तो इसी तरह अगर आप उनके पिक्चर देखेंगे जो कोविड के ज़माने के पिक्चर्स हैं, तो उस ज़माने में जो मीडिया में नहीं आ रहा था उसको दिखाया और उसकी वजह से बहुत बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ, गवर्नमेंट ने काफ़ी काम किया। तो ये नहीं है कि गवर्नमेंट्स काम नहीं करना चाहती, गवर्नमेंट्स को भी पता होना चाहिए कि ग्राउंड रियलिटी क्या है।
सर, उनके परिवार से क्या कुछ आपकी बात हुई, किस तरह से बातचीत हुई, इस वक्त परिवार की क्या स्थिति है?
बिल्कुल हिम्मत नहीं थी फ़ोन करने की, बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही थी। क्या कहेंगे, फ़ोन करेंगे, हेलो कहेंगे, उसके बाद क्या कहेंगे, कैसे सब्र दिलाएंगे। हमारी वाइस चांसलर साहबा ने तो उनसे उनको बात करी तो और तो मैंने सोचा कि ये काफ़ी रहेगा, सबको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, मगर अब रहा नहीं गया। और मुझे फिर उनके फा, फादर में दानिश का वो दिखना शुरू हुआ, तो फिर मैंने कॉल किया उन्हें डरते डरते और उनसे यही कहा कि दानिश जो हैं वो, मैं आपको ये नहीं कह सकता कि सब्र करिए, मैं आपको ये नहीं कह सकता कि अपना आ, इस बात को भूल जाइए, बस ये कह सकता हूँ कि दानिश का नाम अमर हो गया है, दानिश ने इतना अच्छा काम किया कि उनको हम लोग हर वक्त हर लम्हे याद करेंगे। तो एक तरह की नई ज़िंदगी है। और आ, तो बस मेरा जब हला बोला नहीं गया तो मैंने फिर उसको फ़ोन रख दिया।
ज़्यादा बातचीत हुई नहीं।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना कि Danish Siddiqui एक वॉर जर्नलिस्ट थे जो जामिया मिलिया इस्लामिया के छात्र रहे, जो Pulitzer अवार्ड दिला के लेके आए हिंदुस्तान को, और उनके बेहतरीन काम से ना सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि इंटरनेशनली काफ़ी रिकॉग्नाइजेशन मिला भारत को भी और उनको खुद को भी। और इस वक्त परिवार तो काफ़ी सदमे में है, साथ-साथ जो उनसे जुड़े लोग हैं, उनके प्रोफेसर, वो भी इस वक्त काफ़ी ज़्यादा दुख में हैं और दानिश को उनके काम से याद कर रहे हैं। कैमरा पर्सन हेमंत के साथ मदीहा खान, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।
ABP news आपको रखे आगे।